और देखिए ये मामला कितना तूल पकड़ चुका है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि आज भी ट्विटर पर हैशटैग hijab controversy ट्रेंड कर रहा है, यानी कि हर कोई इस पर अपनी राय दे रहा है, लेकिन इस बात को समझे बिना कि क्या स्टूडेंट्स के लिए ये वाकई इतना बड़ा मुद्दा होना चाहिए। एजुकेशन से बढ़कर अगर प्रायोरिटी सिर्फ हिजाब या पहनावे को दी जा रही है तो हमारे सा, सामने ये एक बहुत बड़ा सवाल है। किस तरह की प्रतिक्रियाएं इस पूरे मामले पर मिल रही हैं, आपको सुनाते हैं।
देखिए, एक, एक, एक स्कूल, एक, एक स्टेट ने ये डिसाइड किया, वो ये कह रहे हैं कि हिजाब को हम परमिशन नहीं देंगे। अब उसके बिसात पर अगर उत्तर प्रदेश में ध्रुवीकरण की पॉलिटिक्स हो रही है तो क्या ये सही है? और उस बच्ची के लिए, मुस्कान के लिए क्या कह रहे हैं आप?
नहीं, देखिए, सबसे पहले तो बात ये है कि आपने ये कानून कब बनाया? नोटिफिकेशन आपने परसों जारी किया ना, तीन दिन। उसमें क्या कहा आपने कि equality, integrity and doesn't hinder with public order.
हम्म।
मैं Karnataka गवर्नमेंट को ये कहना चाह रहा हूं कि वो जाकर पुट्टू स्वामी जजमेंट पढ़ लें।
हम्म।
पुट्टू स्वामी जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने कहा गया कि चॉइस फंडामेंटल राइट है, आप किसी से ये नहीं कह सकते कि क्या पहनना क्या खाना।
हम्म।
दूसरा, सुप्रीम, हम Karnataka सरकार से कहते हैं, केरला हाई कोर्ट का एक जजमेंट है जिसमें केरला हाई कोर्ट ने कहा कि scarf is protected under article 25(1।
हम्म। हम्म।
तीसरा, हम ये कहेंगे कि आई आर्टिकल 14 का वायलेशन है, आर्टिकल 15 का वायलेशन है, आर्टिकल 19 का वायलेशन है। सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट है NALSA versus union of India, ऐसे तीन चार जजमेंट्स हैं।
ठीक है।
अब मेरे को ये बताइए कि भाई अगर कोई लड़की पहले से हिजाब पहन रही है, ये परसों परसों नहीं पहना गया, अचानक आपको क्यों ख्याल आ गया भाई, और आप ये नोटिफिकेशन क्यों जारी करते?
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे अहम बात यह है कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस का एक डेटा है जो मोदी सरकार ने दिया, जिसमें यह कहा गया कि 21.9 मुस्लिम गर्ल्स जो 3 और 25 साल के हैं वो कभी एजुकेशन लिए ही नहीं।
हम्म। हम्म।
आपका नारा है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, ये बच्ची पढ़ रही है कॉलेज में जाकर, स्कूल में पढ़ रही है, आप क्यों रोकना चाह रहे हैं उनको?
हम्म। हम्म। हम्म।
रोकने का मकसद क्या है आपका? आप तो पढ़ाइए ना। हाँ, हिजाब पहन रहे, हिजाब और निकाब जो है वो कुरान में आयात में लिखा हुआ है, कुरान की आयात में है, वो तो फर्ज है हर एक को, महिला को।
हम्म। हम्म।
आप नहीं पहनते अलग बात है, मगर वो तो उसका जिक्र है।
हम्म।
और उस लड़की मुस्कान ने जो मुजाहरा किया बहादुरी का, मैं कहता हूं बिल्कुल बहादुरी का मुजाहरा। आप एक 25-30 लड़के भाग कर आ रहे हैं, एक हुजूम, और नारे लगा रहे हैं, डरा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
लोग ये नहीं बता रहे कि उसको अंदर आने से रोका गया था उस लड़की को, वो अपना असाइनमेंट सबमिट करना चाह रही थी, वो लड़की आई, तो उसमें इसको ध्रुवीकरण राजनीति क्यों बोलेंगे?
हम्म। हम्म। नहीं, लेकिन अगर सर, सरकार का ऑर्डर है ना सर, तो कोर्ट में चैलेंज कीजिए।
नहीं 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 नहीं, नहीं सुनिए, नहीं, हाँ चैलेंज हुआ है ना।
हाँ, तो वही कह रही हूँ, उसका इंतजार कीजिए।
नहीं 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 ना ना पॉलिट
पॉलिटिक्स क्यों? क्या कहते हो ओवैसी साहब कहते हैं अगर आज झुक गए तो हमेशा तुमको झुकाएंगे, क्यों?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए कि उस लड़की ने जो बहादुरी दिखाई, चाहे वो अगर वो मुसलमान ना भी होती तो वैसी बोलता हुआ बात को।
हम्म।
मैंने अपनी तकरीर में, अब यही आप प्रॉब्लम है, मैंने उस तकरीर में कहा कि हर उस समाज को जिसको दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है, चाहे वो किसी मजहब का हो, दलित हो, कुछ हो, आपको अपनी लड़ाई लड़ना पड़ेगा। कि क्या बात है कि एक लड़की जा रही है और 25-30 का हुजूम उसको खाम नारे लगाएगा? ये कौन, ये, ये, ये कौन सा मिजाज?